प्रवक्ता हमलावर हो गए लगने लगा कि जेडियू से पीके की छुटी हो जाएगी लेकिन कल जब पीके सीएम नितीश कुमार से धाई घंटे लंबी मुलाकात के बाद बाहर आए तो कहा कि वो अपने स्टेंड पर कायम हैं ये खबर भी आई कि उन्होंने तीन बार सीएम के सामने अपने इस्तिफे क की पेशकस की लेकिन सीएम ने उनकी पेशकस को ठुकरा दिया कल के इन राजिंती घटना क्रमों के बाद या सवाल लगातार तहल रहा है कि पीके नितीश कुमार के लिए जरुरी है या नितीश पीके के लिए जरुरी है फिलाल संकेत यह मिल रहे हैं कि नितीश प्रसांत क की सोर का साथ नहीं छोड़ना चाहते पीके गैर बीजेपी मुखमंत्रियों के साथ काम कर रहे हैं उनकी डिमांड बढ़ रही है तमिलाडू में वे स्टालिन के चुनावी रनितिकार की भूमिका निभाने वाले हैं दिल्ली में सीएम और विंद के जिवाल के चुनावी रन दूसरे राजियों में मुश्किल कर रहे हैं या करने वाले हैं ऐसे में पीके का जेडियों में बने रहना इन कयासों को और मजबूत करता है कि पीके नितीज का दिया टास्क पुरा करने में जुटे हैं जिस तरह से बीजेपी और जेडियों के बीज तलखी रही है और हाल कि चोड़ जो कर रहे हैं वो बिना नितीश कुमार की मरजी के सम्भव नहीं है दूसरी तरफ जेडियू के निता दवी जुमान में कहते हैं कि गिराज सिंग और बीजेपी के दूसरे निता नितीश कुमार की खिलाब कुछ बोलते हैं और उनके खिलाब कारवाई नहीं होती इसका मतलब ही है कि बीजेपी के सिर्ष नितित्व की सह पर ही गिराज सिंग और बीजेपी के दुसरे निता नितीश पर निशाना साथते हैं जाहिर है इस से यह बात और साफ हो जाती है कि बीजेपी और जेडियू दोनों मौका मिलते ही एक दुसरे का हिसाब किताब चुकता कर देना चाहती है बीजेपी सांसद और पार्टी के कदावर नेता डॉक्टर सीपी ठाकूर खुल कर यह कह चुके हैं कि प्रसांत किस और जिस तरह से ममता बेनर्जी के लिए चुनावी रणनितिकार की भूम का निभा रहे हैं वो गटबंधन धर्म के अनकुल नहीं है क्योंकि पीके सिर्फ चुनावी रणनितिकार नहीं है वलकि बीजेपी की सहयोगी जेडिव के राष्टी उपाद्यक्स भी हैं नितीस और पीके की मिली भगत एक बड़े सियासी खेल का संकेत भी देती है खेल यह है कि पीके दूसरे राज्यों में बीजेपी विरोधी दलों को मजबूत करें और दोहजार चोविस में देश की मिली पक्सी पार्टियों को इस बात के लिए तैयार करें कि नितीस को पीएम पतकाव मिदबार बना कर दोहजार चोविस का लोगसभा चुनाओ लगा जाए तो क्या बीजेपी नितीस और पीके के इस बड़े खेल में फंस गई है क्या नितीस कुमार दोहजार चोविस की रणिती पर काम कर रहे हैं और इसलिए पीके को हर हाल में अपने साथ रखना चाहते है तस्वीर धुंदली है लेकिन जब धुआ चटेगा तो कई दिल्चस्प चीजे सामने आएगी इतना ते है इस खबर में इतना ही अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ सेयर करें हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुँचे प्यार समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद